तो चलिए फ्रेंड्स कैसे हो आप सब लोग ? तो चलिए फ्रेंड्स आज आपको इस बहुत बढ़िया हेर्स्टाइल बताने जा रही हुँ आजकर क्रिम्पिंग का बहुत फैशन है तो आज हम क्रिम्पिंग करेंगे अपने बालों में चलिए फटर फट स्टार्ट करते हैं तो फ्रेट सबसे पहले बालों को बहुत अच्छी तरह से सुल जा लेंगे क्रिम्पिंग अगर हमें करना है तो अगर हमें एक दो तिन पहले भी शैंपू किया हुआ है तो चलेगा कंटिशनर बहुत जादा हमें में पालों हैं जाएब हमता हुःं किंप तो तो नहीं करते हैं के सबसे पहले हम पॉर्फ बना लेंगे उसके लिए हम बालों की ऐलÁ लेंगे इंजा आईबू किटाम होती होग pear वब बृब कर्यों किन 5 कीर्द में उसके बाद हम आगे के पतली लिया छोड़ देंगे और पीछे वाले बालों में हम बैक कॉंबिंग करेंगे बैक कॉंबिंग को हमेशा पहले नीचे से स्टार्ट करेंगे फिर उपर जाएंगे इसके बाल लिया हुए जो आगे बाल हमने छोड़िया है उसको इसके उपर डालके हम अपना पफ बना लेंगे बैक कॉंबिंग में हम थोड़ा सा हेर स्प्रे कर लेंगे यह नोवा गोड़ हेर स्प्रे है इसका भी वीडियो में अप्लोड किया हुए आप चेक आउट करके हैं इसके बाद हमारे दात को भीग red कर लेंगे पीछे और पीछे से पिछे कर देना आपके ऑपिछे द दबाना है तो पीछे कर लेंगे आपने अफने लिगलिए अपने पोफ ही अच्छे दान से शेक्योर हुए ऐखनों कैया है अगर हमें लगता है कहीं से हमें तोड़ा और उठाओ होगी, तो इस साइड़ वले इन पर क्रिंपींग करेंगे. तो इसको पहले इक पर ही सुझा लेंगे. तो फिट इस तरीकर से हम क्रिंपिंग मशीन लेंगे किसी को पोरे पूरा कि निशान बने वह हूए यहीं 김रा १ा या स्ट्रेट का है तो हमारा यह क्रिम्पिंग वला आ जाएगा, इस तरीके से आप हमें क्रिम्पिंग करनी है तो हम यह करेंगे, यह स्टाइलिस्टिक मशीन है पर यह बहुत पुरानी मशीन है, आज कर नोवा की अच्छी मशीन आ लिया है, क्रिम्पिंग मशीन जो नियर अबॉट 500 रुपेस की है, अपने पर्सनल यूज के हिसाब से अच्छी है, उससे आप कर सकते हो, तो इस तरीके से हम क्रिम्पिंग मशीन को लेंगे और थोड़ा सा गरम होने देंगे हम, उसके बाद हम पतले-पतले सेक्शन लेके अपने बालो में क्रिम्पिंग स्टाट करेंगे, मुझे बह डूरा मोड़े ले लिए तो हमारी पिल्कुल भी अच्छी हर दिंगे इसको कुछ सेकंड्स के लिए लगबर 30-40 सेकंड्स के लिए हम इसी तरीके से दबा की रखेंगे और वालो में। अगर आपकी नई मशीन है और बहुत जल्दी गरम हो जाती है तो फिर हम थोड़ा सा उसको 22-30 सेकंड सी रखेंगे उसके बाद हम इसको तेरे-देरे करके ठोलेंगे अब जहां से मारा खत्म हुआ है अब हमें जब दुबारा रखना है दिख रहा है इस तरीके से हमारा क्रिमपिंग आ गया अब जो हमें दुबारा मशीन रखनी है वो इसके नीशे है इसके नीचे से से फिर अशीर मसीतर को थोड़ा लूज रखना है इसको भी हम 30 to 40 seconds रखेंगे उसके बाद दिले दिले करते होगा हम इसको open करेंगे इस तरीके से हमारा बहुत ही सुन्दर आ जाएगा ये फिर उसके बाद दुगारा हमें जब रखना है फिर हम मशीन को वहीं पर रखेंगे नीचे ये बहुत ध्यान रखना है कि उपर वाले बाल हमारे खिचे ना नीचे ना आए तो इस तरीके से फ्रेंट तो इसको open कर लें है इसको दिया है इसको मशीन को बहुत धिहान से हमें यूज करना है अगर हम एर के पास में कर रहे हैं तो कान से बचाते हुए हमें करना है हमारे कान पी नहीं लगना चाहिए बहुत ही सुन्दर हैस्टाइल या चल रहा है आप घर पे बहुत इसको कर सकते हैं आगे से पफ बनाया अगर चाहते हैं कि पफ के ऊपर भी क्रिंपिंग चाहिए तो आगे जो हमने बाल छोड़े ते उस पे भी क्रिंपिंग करके फिर अगे हिरे क्लाज में आप सुन्दर कर सकते हैं अगर मैं पीछे के वे एक लेयर कोको हम कर सकते हैं बहुतासे बालां को सारे बालों में भी नीचे सेforcement है जा जारी हों इस तरीके चे हमने नीचे बाल भी कर लिये, तो बहुत सुन्दर हमारी क्रिंपिंग होई है, हम जितने पतले सेक्शन लेंगे ना उतना ही हमारी क्रिंपिंग अच्छी होगी, और हमारी यह बहुत देर तक ठीके, इसके लिए बहुत जरूरी है, इसमे थोड़ा सा हेयर स्प उसके बाद सेम इधर का भी हम कर लेंगे इसी तरीके से सेम दूसरी साइड से इस तरीके से पतली सी लियर ले लेंगे एक बाद इसको पॉम करके स्टेट कर लेंगे इसके बाद हम क्रिम्पिंग मशीन को रखेंगे उपर और इसको दबाया देगे क्रिम्पिंग मशीन को इस तरह से उठा के नि रखना ने तो फिर अच्छा नि आएगा इस तरीके से बें नीचे रखना है बाग होती है देख रहा है थोड़ी गरम होंगे ना थोड़ी फटाबर टोजेगे बस आगे-गे इतना सफिया है अना पुई बाद है इस अना आगे इतना सफिया है इस फ्रेंड्स में सा बोलने रही है अज आगे पर के चाह कर में मीशा कहरेंगे मैं बोलूंगी नीए अब हम दूबारा रखेंगे इसके नीचे रखेंगे इस तरीके से हमें इधर का साइड का भी कर लिया अब क्योंकि मैं कोई आगे का ही स्टाइल करना है बस थोड़ा पफ बनाना आगे-आगे मुझे करना है तो इस तरीके से हमें दोनों तरफ एक्वली क्रिम्पिंग करके दी हैं तो इसके फूरे बालों में कर सकते हैं और उपर उपर लियर बारे कर दी हैं तो इसको जरूर ठ्राइगा बहुत ही इसए करना तो friends अगर आपको वीडियो पसंद आया तो फटा फटा इसको लाइक कर दीजिए, शेर भी ज़रूर कीजिएगा, रॉलिस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए, और साल साथ में इंस्टाग्राम और फेस्बुक पर जरूर फॉलो करिएगा, तो हम बहुत ही कन्डिशनर बहुत जा जादा में अपने बालों में नहीं करता ज इस दिन कन्डिशनर नहीं लगाना बालो में, नहीं तो फिर बहुत क्रिंपिंग लोग नहीं आएगा उसके बिल्कु शुटे-फिस्ले से سल्लेपरी बालों, पच-पचु-पिच-पिच झाल